बारह क्विंटल वजन है। एक सौ बीस रुपये किलो के हिसाब से भी लगाए ना जी तो ये सवा लाख के करीब ही बन जाएगा जी।
बाकी कुछ और
गवर्नमेंट हमारे पैसे लेके हमें ही वापस कर रही है जी।
तो सुपर सीडर अगर मार्केट से आप बनवाते हैं तो डेढ़ लाख
एक लाख साठ सत्तर हजार में तैयार हो जाए बढ़िया से बढ़िया बढ़िया से ऐसा
ऐसा ही इस टाइप का ही। लेकिन सरकार कितने का देती है ये?
दो लाख साठ से लेकर दो लाख अस्सी पचासी हजार तक।
देती है।
हाँ जी हाँ जी।
उसमें सब्सिडी दे
एक लाख बीस हजार जी। वो भी साल साल चक्कर काटते रहो आ जाए हैं।
फायदो तो जी के नाम तिल्लो लगा के फिर बीजे बढ़िया फायदो लगे मैंने इंडे तो के नाम धक्को सो ही है। ट्रैक्टर ने तोड़नो दस दस लीटर तेल।
तो प्रदूषण नहीं बढ़ेगा आप तिल्लो लगाने से?
प्रदूषण जी के नाम जगह फैक्ट्रियाँ ने कोई रोक टोक को नहीं।
ਧੂਆਂ ਉਦੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਾਮ ਕਰਦੀ ਆ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੋਕ ਕਦੇ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਮਜਬੂਰੀ ਕਾਰਨ ਲਾਉਂਦੇ ਉਵੇਂ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ। ਜੇ ਕਹੀਏ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਇਹ ਬੈਲਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੱਠਾਂ ਚੱਕ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਪਹਿਲੋਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਆ ਵੀ 1000 ਤੋਂ 1500 2000 2500 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ।
न्यू दुर्गा ज्वेलर्स सिरसा खारिया वाले प्रभुजी सोनी व पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त मशहूर hallmark jewellery showroom. New Durga jewellers Parshuram Chowk Sirsa. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ आठ एक तीन नौ तीन दो शून्य शून्य एक या नौ चार छः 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 नौ सात दो एक सात।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। ताज़ा तस्वीरें आपको सिरसा की दिखा रहे हैं, जहां पर आज कृषि विभाग की ओर से जो किसानों को सब्सिडी पे उपकरण मुहैया करवाए जाते हैं, आज उनकी वेरिफिकेशन की जा रही है। और चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी के सामने दशहरा ग्राउंड में ये वेरिफिकेशन का काम चल रहा है। ग्यारह सौ छप्पन टोटल उपकरण है सिरसा ज़िले के और तीन जगह ये वेरिफिकेशन का काम आज चल रहा है, जिसमें सिरसा, ओढ़ा और जीवन नगर तीन जगहों पर वेरिफिकेशन की जा रही है। दरअसल पराली का प्रबंधन करने के लिए ये जो चार मशीनें हैं जो किसानों को सब्सिडी पे मुहैया करवाई जा रही हैं, इन चारों मशीनों में चाहे हम जो बेलर की बात करें या दूसरा जो ये सीडर्स है, उस तरह से किसानों को अब जब वेरिफिकेशन है वो हो रही है और ट्रैक्टर लेकर के जो किसान है वो वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पर पहुँचे इस मशीन को लेकर के। और सिरसा में करीब 300 से ज़्यादा जो है किसान वो पहुँचे हैं और आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें कि इस वेरिफिकेशन के बाद ही जब कृषि विभाग ये वेरिफिकेशन कर देगा कि इस किसान की जो मशीन है वो ठीक है और ये इससे काम कर रहा है, यानी कि पराली का प्रबंधन कर रहा है, तभी उसके खाते में सब्सिडी आएगी। आपको दिखा रहे हैं तहत कि सीआरएम स्कीम के तहत सीआरएम स्कीम के तहत 2024-25 में जो अनुदान प्राप्त जो किसान है वो आज अपनी मशीनें लेकर के सिरसा पहुंचे हैं और उनको जो है सब्सिडी है वो दी जाएगी। और चूँकि अलग-अलग जो है क्षेत्र से जो किसान है वो पहुंचे। कुछ किसान हमारे साथ हैं, हम उनसे बातचीत करने का प्रयास करेंगे। सर क्या नाम आपका?
Myself Himanshu Mehta.
जी, तो आप कहाँ से हैं सर?
मैं, मेरा गांव बुढ़ा बना है, रैश मेरी सिरसा में है, हुड्डा में।
जी, तो ये किस किस तरह के उपकरण हैं जो
इसमें सभी तरह के उपकरण हैं कि आप Parali Prabandhan जो है अच्छे से कर सकते हैं ताकि आप आग ना लगाएं और अपनी ज़मीन की उर्वरा शक्ति भी बढ़ाएं और पर्यावरण को भी बचाएं।
तो क्या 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 उपकरण है ये जो चार उपकरण जो Parali Prabandhan?
इसमें सर सुपर सीडर है, मल्चर है, बेलर है, कई तरह के अलग अलग है।
जी
जो जिस तरह से चीज़ खरीद सकता है वो उस तरह से अपना इम्प्लीमेंट ले ले और यूज़ करे।
जी, तो इसमें subsidy अभी किसानों को नहीं मिली है, वैरिफिकेशन के बाद मिलेगी?
वेरिफिकेशन के बाद मिलेगी, आए साल मिलती है, अब भी मिल जाएगी।
हाँ जी, आप कहाँ से हैं सर?
मैं भी बुढ़ा बाणा से हूँ।
जी, तो जी, तो कैसे है ये, इस subsidy से लाभ मिल रहा है किसानों को?
हाँ जी, जगदीप है मेरा नाम। बिल्कुल बिल्कुल मिल रहा है, पूरा लाभ मिल रहा है।
जी, तो किसान है वो पराली का प्रबंधन कर रहे हैं ना कि जला रहे हैं?
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, जला नहीं रहा कोई भी।
जी,
हमारे गांव में तो कहीं आग ही नहीं लगी बिल्कुल भी।
आगजनी करना नहीं हुई
नहीं नहीं बिल्कुल आग हमारे तो बेलर से गांठें बड़ी बनाई है, बड़े बेलर है, बिग बेलर है, वो हमारे गांव में है।
बाहर के फॉरेन फॉरेन के बेलर आए हुए हैं हमारे, न्यू हॉलैंड के, जो लगभग मतलब यूएसए की कंपनी से आए हैं और आठ क्विंटल की बेल बनाते हैं एक।
उससे।
बहुत बढ़िया उसका सिस्टम है, बढ़िया चलता है, बढ़िया काम।
तो किसान खुश है इससे। हाँ जी, कुछ और किसान हमारे साथ है।
हाँ जी।
सर नमस्कार, कहाँ से आए सर?
नमस्कार जी, बरोखा गांव जी।
जी, तो कैसे लाभ मिल रहा है किसानों को इन जो उपकरण जो है विभाग है वो देता है subsidy पे?
लाभ तो मिल रहा है सर, पर ऐसे है छः छः महीने सात साल मतलब पीछे घूमते रहो इनके।
हम्म
बाकी अगर subsidy ना हो तो वैसे ये डेढ़ लाख का संद है।
हम्म हम्म तो subsidy कितनी मिलेगी इस पे?
हाँ जी, एक लाख बीस हज़ार जी।
अच्छा, एक लाख, यानी कि चालीस हजार रुपये किसान के लगते हैं।
नहीं जी, दो लाख साठ हज़ार का जी।
जी, अच्छा, दो लाख साठ हजार।
मतलब subsidy ना हो ना तो फिर ये डेढ़ लाख का जुगाड़ है मतलब।
<laughs> अच्छा, subsidy ना, अच्छा,
हाँ हाँ, ऊपर का नहीं है।
इससे ऊपर का जुगाड़ नहीं है,
हाँ जी, ढाई लाख का जो दे रहे हैं, डेढ़ लाख है। subsidy काट के जमींदार को उतना ही लग रहे हैं, कोई subsidy का फायदा नहीं है।
है नहीं उतना मतलब बिल्कुल नहीं है।
subsidy का फायदा नहीं है। जी, यानी डेढ़ लाख का सारा ही है और इसके रेट ज्यादा है वैसे
हाँ, दो दो लाख साठ हज़ार जी।
प्राइवेट बनवाना चाहिए तो डेढ़ लाख में बन जाता है।
है।
प्राइवेट बनवाना चाहिए तो डेढ़ लाख में बन जाता है।
तो ये झोल है पूरा है, मतलब अगर ये ये सुपर सीडर है ये, तो सुपर सीडर अगर मार्केट से आप बनवाते हैं तो डेढ़ लाख रुपए तैयार हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी। भाई एक लाख साठ सत्तर हज़ार में तैयार हो जाए, बढ़िया से बढ़िया, बढ़िया से बढ़िया, ऐसा ही।
बढ़िया, ऐसा ही इस टाइप का ही। लेकिन सरकार कितने का देती है ये?
दो लाख साठ से लेकर दो लाख अस्सी पचासी हज़ार तक।
देती है, उसमें subsidy दे देती है एक लाख बीस हजार।
हाँ जी हाँ जी। एक लाख बीस हज़ार जी। वो भी साल साल चक्कर काटते रहो, आ जाए हैं कोई पाँच सौ सात सौ डीजल बढ़ा ही है।
तो किसान ये सोचता है कि किसान ये सोचता है कि चालीस हजार उसको फिर भी बच गए।
बच क्या गया जी।
किसान के लग जाते हैं ना, एक बार तो किसान के पहले लग जाते हैं जेब से पहले।
हाँ, नहीं, जो ये कह रहे हैं कि ये तो डेढ़ लाख रुपए में तैयार हो जाता है और सरकार है वो ढाई लाख से है।
तैयार तो डेढ़ लाख का हो गया, एक बार तो किसान का दो लाख साठ हजार खुद का लग गया।
नहीं, अगर अगर ये डेढ़ लाख में तैयार हो जाता है तो झोल तो है ही एक तरह से।
<laughs> झोल तो है ही ऐसे है ना सर, एक तरह पहले लग गए पैसे, अब कितनी बकाई है, एक साल बाद मिलेगी सब्सिडी।
हम्म हम्म, एक साल हो गया
एक साल हो जाएगा, मार्च के तक पहले नहीं मिलेगी।
जी। हाँ जी सर, आप कहाँ से? हाँ जी सर।
बाजे कहाँ से जी?
अच्छा, बाजे कहाँ से?
हाँ जी।
तो ये बता रहे हैं जो कुछ किसान, कुछ झोल लग रहा है क्या आपको कि डेढ़ लाख में ये तैयार हो जाता है प्राइवेट डेढ़ लाख में?
हाँ जी। सही बात है जी, जमा जी।
अच्छा, डेढ़ लाख में तैयार हो जाता है। और सरकार कितने का देती है इसको?
पूरा जी। दो साठ का।
दो साठ का।
हाँ जी।
यानी कि सब्सिडी जो है वो अगर ना भी दे तो भी किसान मतलब जो है अगर सब्सिडी किसान यूज ना करे तो भी इसी में तैयार हो जाता है।
हाँ सब्सिडी जमा बंद कर दो जी इतने।
अच्छा
हाँ, उसे कंपनी का लॉस हो जाएगा जी उसमें।
जी।
हाँ जी, कंपनी सीधा दे देगी जमींदार को।
अच्छा ये अच्छा, कंपनी सीधा दे
हाँ, अब शाम पड़ जाएगी जहाँ पर आते आते।
हम्म
अभी इन्होंने दस पीस पास किए हैं अभी तक।
हम्म तो इसमें भी कोई चक्कर है कि जो ये पास होगा या नहीं होगा ये?
हम्म। हाँ जी, ये भी चक्कर है जी।
क्या इसका मतलब पूरा वो वेरिफिकेशन इसकी करते हैं कि सारी
हाँ जी, सारा कुछ करके फिर करते हैं जी।
चल रहा है कि नहीं चल रहा? हाँ जी, आपका से सर?
हाँ जी।
जोधका से।
अच्छा, जोधका से। यानी कि ये जो जितने गांव के ये जो पराली का प्रबंधन कर रहे हैं वो जोना बेल्ट के हैं, धान बेल्ट के गांव है लगभग सारे।
हाँ।
जी। तो कि, कितने की एवरेज हो रही है इस बार धान की?
अलग अलग जगह है जी, पैंतीस मणी है, लोगों का सोलह मन की लगाई हुई है, पैंतालीस पचास की एवरेज ही आई है।
जी। हम्म अच्छा, वैसे ही है। तो इससे फा, फायदा मिल रहा है क्या किसानों को कुछ?
हाँ, ज़्यादा कौन फायदो तो जी के नाम तिल्लो लगा के फिर भी जे बढ़िया फायदो लग्यो मैंने इंडे तो के नाम धक्को सो ही है, ट्रैक्टर ने तोड़नो दस दस लीटर तेल।
तो इससे प्रदूषण नहीं बढ़ेगा आप तिल्लो लगाने से?
प्रदूषण जी के नाम जगह फैक्ट्रियां ने बधावे बैंगो कोई रोक टोक को नहीं।
नहीं, इस बार तो सिरसा भी नहीं, सिरसा भी इस इस, इस बार दूसरे नंबर पे रहा सिरसा।
नहीं थाने में ले चालू चालू थे मेरे सागे चालियो जगह टायरा टायरा की फैक्ट्री लग रही है जी के नाम बेंग सारे बेंगो प्रदूषण देखे तो के नाम सारों ज़्यादा है।
हम्म
फैक्ट्री या तो बंद कर दियो के नाम महीने डेढ़ महीने जमींदार ने एक करके नाम छूट दे दियो दस दिन है।
हम्म जमींदार को छूट दे दे भी वो तिल्ला लगा ले और फैक्ट्री बंद कर दे।
और
तिल्ला क्यों जीती है, गाड़ियां खड़ी है, इतनी मशीना दो गांठ बनाने वाली जमींदारा ने सुबह दे दो मशीना दे रखी है।
नहीं सर जी, ए, एक बात आप स- समझ लीजिए।
हम्म
ए गांठ बनाने वाली जी मशीन है अब हमारे एरिया में
हम्म बेलर बेलर जिसको
हाँ बेलड़ है कने एक गांव में चार पांच
हाँ जो जोधका के अंदर है ढाई ढाई हजार रुपया मांगा जी जमींदार को।
हम्म हम्म
बताओ ढाई हजार बाने दे दे वो जमींदार बनवावा क्या मैं या तो फ्री में बनवावे तो क्या नाम चक लीजिए चलो मैं एक कटाल कर दूंगा।
पाँच सौ नहीं, हमारा गांव में पाँच सौ शुरू होया, फिर सात सौ करया, फिर पंद्रह सौ करया, फिर दो हजार करया, फिर माधो सिंगाना, फिर बोले बनावा ही कोनी।
कौन सा काम आपका?
बताओ के करे गठे के फिर है बनाना ही नट गया।
ए, आ, सर जी आ, आज से दस पंद्रह साल पहले जो हंड्रेड परसेंट पराली जलती थी लेकिन प्रदूषण कम था, लेकिन आज पच्चीस से तीस परसेंट नहीं जली होगी लेकिन प्रदूषण इतना ज़्यादा, इसका कारण क्या है?
ज्यादा है। क्या कारण है? क्या आप क्या मानते हो इसका कारण? एक तो एक एक तो किसान झोना लगाना ज्यादा कर दिया।
अकेला अकेला नहीं नहीं नहीं
नहीं
सर किसान अकेला थोड़ी प्रदूषण कर रहा है जी, इतनी फैक्ट्रियां हो गई।
उतना ही वो नहीं नहीं उतना ही लग रहा है जितना पहले लग रहा था, लेकिन ये इंडस्ट्री का हो गया कुछ।
नहीं, सिरसा में सिरसा में घटनाएं हैं जो कम हुई हैं पराली जलाने की,
हाँ जी
हाँ हाँ प्रदूषण
जबकि प्रदूषण बढ़ा है।
सर जी, इंडस्ट्री कितनी बढ़ गई, फैक्ट्रियां कितनी बढ़ गई सिरसा एरिया में अपने जी।
बढ़े है।
हमारे गांव पाँच छह गांव पास पास जितने एक डिंग मोड़ पतली डाबर नरेल खड़ा सर जी, पा- दस गांवों में कम से कम दो ही बेलर थे जी।
कौन सा गांव आपका? जी।
किन किन की गांठ बांधेंगे जी वो? तो किसान क्या करेगा जी फिर बताओ।
हाँ जे बेलर ज्यादा दो नहीं जे-
हाँ बेलर तो है ही नहीं गाँवों में बिल्कुल ही जी।
ये बेलर नहीं है।
हाँ सरकार जमींदार
ना जी ना, बिल्कुल ही नहीं है
तो
बेलर ज्यादा
जी।
अब ये subsidy किसान को मिलेगी, साल बीत जाएगा, करीब साल हो जाएगा मिलते
देगी तो
ये तो सर जी अब गवर्नमेंट को पता होगा ये कब देगी, साल भी लग सकता है, दो साल भी नहीं तो
मिलते।
वो तो
एक महीने में भी आ
नहीं
गवर्नमेंट की
सकती है जी।
तो कुछ किसान कह रहे हैं कि ये तो अ, ढाई लाख का सरकार दे रही है तो डेढ़ एक लाख रुपए में तैयार हो जाता है।
होता है ये सर जी।
तो तैयार हो जाती ये कामयाब है जी।
अच्छा।
कितनी है देखो कितनी साल की साल आया आने ला रही है ये कामयाब है।
बारह क्विंटल वजन है, एक सौ बीस रुपये किलो के हिसाब से भी लगाए ना जी तो ये सवा लाख के करीब ही बन जाएगा जी।
हाँ।
तो गवर्नमेंट हमारे पैसे लेके हमें ही वापस कर रही है जी।
बाकी कुछ और बेनिफिट नेक्स्ट। अच्छा।
हाँ जी <laughs> सीधी बात यही है जी।
अच्छा ये है,
हाँ जी।
नहीं
यानी ढाई लाख रुपए ले लेती है पहले है?
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल।
और उस
चलो किए ही लियो कामयाब है ये चीज है। ये बेलर फालतू दे दे तो जमींदार फिर की- जलावा ही कोनी इसको।
ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਆ ਵੀ ਪਹਿਲੋਂ ਲੈ ਲਵੋ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਦੇ ਦਿਓ, ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕ।
अच्छा। अच्छा, संतुष्ट subsidy मिल रही है जी।
ਹਾਂ, ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ।
वैसे वैसे तो झोल तो इसको कह सकते हैं कि भी डेढ़ लाख में तैयार होने वाली चीज जो।
ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਅ, ਸਾਧਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਬਿਨਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਤੋਂ ਆ, ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਐਪਲੀਮੈਂਟ ਆ, ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਅ, ਕੋਈ 100 ਰੁਪਏ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ 110 ਲਾ ਲੈਣਗੇ ਫਾਲਤੂ ਵੀ, ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਾਂ ਬੈਲਰ ਵਗੈਰਾ ਥੱਲੇ ਰੋਲੇ ਆ, ਤੇ ਮੰਨ ਲਓ 120 ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਤੇ 11 ਕੁਆਂਟਲ 10 ਕੁਆਂਟਲ ਦੇ ਵਜਨ ਨੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਲਓ ਵੀ 1 ਲੱਖ ਤੀਹ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਹੋਣਾ, 2.5 ਲੱਖ ਭਰਾ ਕੇ ਤੇ 1 ਲੱਖ ਵੀਹ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਵਾਪਸ। ਤੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਸਾਧਨ ਬੜੇ ਵੱਧ ਗਏ ਆ। ਪਰਾਲੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇੰਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਆਪਾਂ ਦਿਨੇ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰਾਲੀ ਨੂੰ ਅੱਗ, ਅਸੀਂ ਕਈ ਥਾਂ ਦੇਖੇ ਹੀ ਆ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਧੂੰਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਧੂੰਆਂ ਉਦੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਾਮ ਕਰਦੀ ਆ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੋਕ ਕਦੇ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਮਜਬੂਰੀ ਕਾਰਨ ਲਾਉਂਦੇ, ਉਵੇਂ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ। ਜੇ ਕਹੀਏ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਇਹ ਬੈਲਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੱਠਾਂ ਚੱਕ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਪਹਿਲੋਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਆ ਵੀ 1000 ਤੋਂ 1500 2000 2500 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਕੀ ਕਰਨ ਦੱਸੋ ਉੱਥੇ।
हाँ सही है जी। हाँ हाँ तो हजार नट ही गया चलो दो हजार ही ले लो।
ਹਾਲਾਤ ਇਦਾਂ ਦੇ ਪੈਦਾ ਆ, ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਬਚਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਮਜਬੂਰੀ ਆ ਵੀ ਇਹ ਕਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਦਾ, ਇਹ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਮਜਬੂਰਨ, ਬਚਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਖੜੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪਾਸ ਹੋਈ ਆ ਉਧਰੋਂ ਅੱਗਿਓਂ, ਤੇ ਜਾਓ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਪਾਸਿੰਗ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਣਕ ਬੀਜਣ ਵਾਲੀ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਸਵੇਰੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਵੀ ਕਰਾ ਕੇ ਪਾਸਿੰਗ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਇਹ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਦੱਸਣ ਵੀ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ। ਜੋ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ, ਕਿਉਂ ਰੋਕਦੇ ਆ
तो रोक क्यों रहे हैं ये?
ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਪਾਸਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਉਦੋਂ ਜਾਇਓ।
अच्छा।
ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਇਹੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਨਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਰੋਕ ਰਹੇ ਆ।
हाँ जी, आप कहाँ से हो सर? हाँ जी।
चामल से, चामल से।
अच्छा, चामल से आए हो। तो कितने कौन कौन से इम्प्लीमेंट आपने खरीदे थे इसमें? एक लिया है दो अलग अलग क्या?
हमने सुपर सीडर लिया ये कटर लिया है।
अच्छा तो इसका प्रबंधन हो जाता है सही टाइम से? क्या राय है आपकी?
नहीं, प्रबंधन ऐसा है जी, एक तो गांठे वाली मशीनें हैं, उनकी कमी है और दूसरा नंबर सुपर सीडर है जी। देखो पराली तो सुपर सीडर से मतलब अपन कणक बीज देते हैं, मगर सुंडी बहुत पैदा हो रही है जी इससे, जो पराली में अपन सुपर सीडर चलाते हैं।
अच्छा इससे। अब ये प्रबंध प्रबंधन करके अगर मतलब गेहूँ की बिजाई करते हैं तो उसमें सुंडी आ जाती है।
हाँ, जैसे सुपर सीडर से आप बीज देते हैं, सुंडी का कारण हो रहा है।
अच्छा खतरा है।
हाँ जी।
मतलब गेहूँ में सुंडी आ जाएगी।
हाँ जी।
आइडिया है या मतलब पक्की पक्की बात है?
बहुत सुंडी आती है जी, मेरे आ रही है इक्कीस किले में आ रही है सुंडी, इक्कीस किले में सुंडी आ रही है अभी। अब पराली में
अच्छा।
जो पराली नीचे अपा जाती है मिट्टी में, जब वो गलती है उसमें कीड़ा पैदा होता है जी, फिर वो जो कणक उगती है उसको खा जाता है जी।
हम्म हम्म। अच्छा उसकी गोब में वो आ, आ जाता है।
हाँ, गाँव में बिल्कुल जी, हाँ जी।
जी।
तो फिर उसका कोई है ही नहीं, उपचार ही नहीं है कोई जी।
उसका कोई पेस्टिसाइड भी नहीं है?
ना, उससे मरती नहीं जी, फिर वो मरती नहीं
हैं?
ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜੀ ਉਹਦਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਉਹਦਾ।
अच्छा कुछ भी नहीं है। जी।
ਹਾਂ, ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਵਾਹੁਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੀ ਦੁਬਾਰੇ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰੇ।
तो फिर ये अच्छा दोबारा फिर।
ਹਾਂ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰੇ ਬੀਜਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਬੀਜ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਖਾਦ ਵੀ ਲੱਗ ਗਈ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਦੀ ਉੱਚੇ।
डीजल भी कितना लग गया जी।
एक बात और है जी, सरकार जैसे फार्म भरवा लेती है किसानों से भी हज़ार हज़ार रुपया इसका मिलेगा।
हम्म
चार साल हो गए जमींदार फार्म भर देते हैं और किसी को आज तक कितने किसान प- खड़े हैं जी, किसी से पूछ लो, किसी को हज़ार रुपये की सुविधा किसी को नहीं मिली।
हम्म। जो Parali Prabandhan करने
हाँ जी, हाँ जी।
वो पैसा भी नहीं मिलता।
हाँ जी, वो पैसा नहीं मिला।
मेरा नाम विजय, विजय जैन, मैं डबल ए सिरसा।
जी जी।
जी।
तो डॉक्टर साहब ये कि कितने आज उपकरण हैं जिनकी वेरिफिकेशन आज की जा रही है?
जिला सिरसा में ग्यारह सौ छप्पन इम्प्लीमेंट हैं जिनकी आज वेरिफिकेशन की जा रही है।
जी
ये वेरिफिकेशन जिला सिरसा में तीन जगह की जा रही है, सिरसा में, ओडा मंडी में और जीवन नगर अनाज मंडी में।
जी तो कौन? जी। तो किस किस तरह के उपकरण हैं ये?
अ, इनमें चार तरह के उपकरण हैं जिसमें बेलर, सुपर सीडर, हेरेक और स्लैशर, चार उपकरण हैं जिनकी आज वेरिफिकेशन की जा रही है।
जी। तो वेरिफिकेशन के बाद ही फिर subsidy किसानों को मिलेगी इसकी।
जी।
जी। तो कितनी कितनी subsidy है सर अलग अलग?
इन पे अलग-अलग इम्प्लीमेंट पे अलग-अलग subsidy है। एक मशीन के भी कई वेरिएंट पे हैं, उन पे भी अलग-अलग subsidy का प्रावधान है।
जी। तो सर ये ये जो उपकरण है ये क्या काम करते हैं ये?
इन उपकरणों का प्रमुख रूप से कार्य है Parali Prabandhan करना।
जी चारों का।
अब जी जी, सभी सभी का Parali Prabandhan का कार्य है।
जी सभी का।
जैसे सुपर सीडर मशीन है, ये इन सीटू मशीन है जिसमें पराली को ज़मीन में मिला करके और गेहूँ की बिजाई की जाती है। और बेलर, रैक और स्लैशर, इन तीनों का एक सेट होता है। ये पराली को खेत से इकट्ठा करके उसकी गांठ बनाते हैं। हम्म।
तीनों का यही है। तो बावजूद इसके पराली की घटनाएँ तो काफ़ी हुई, सिरसा का जो है वो प्रदूषण में नंबर दो रहा पूरे देश भर में, इतने इम्प्लीमेंट देने के बावजूद भी।
देखिए, सिर्फ पराली को ही प्रदूषण का कारण मानना ये भी ठीक नहीं है। मशीनें बहुत साथ दे रही हैं, बहुत काम कर रही हैं। अगर हम पिछले कई सालों का मुकाबला करें तो दो हज़ार इक्कीस में साढ़े पाँच सौ पराली जलने की घटनाएं दर्ज की गई थी। इसके बाद अगले साल साढ़े तीन सौ, फिर एक सौ बासठ। इस साल हम और इसको घटाने की कोशिश कर रहे हैं और प्रदूषण पे ज़रूर मशीनों से
दिखा रहे हैं तस्वीरें। इस वक्त हम सिरसा में हैं और आज जो कृषि उपकरण हैं, खास करके जो पराली का प्रबंधन करने वाले जो उपकरण हैं, उनकी वेरिफिकेशन की जा रही है और दिखा रहे हैं सीआरएम स्कीम के तहत ये 2024-25 से जो अनुदान जो किसानों को मिलना है उसकी वेरिफिकेशन की जा रही है। और ये मशीनें हैं जो पराली का प्रबंधन करती है, जिसमें सुपर सीडर है, बेलर है और और दो तीन अलग अलग टाइप की मशीनें हैं। और किसानों का जो है कहना भी है कि ये मशीन है अगर प्राइवेट डेढ़ लाख रुपए में यानी एक लाख पचास हज़ार रुपये में ये तैयार हो जाती है, जबकि सरकार इसको दो लाख साठ हज़ार या दो लाख पचास हज़ार रुपये के करीब इसको बेचती है। और उसके बाद करीब एक साल से ज़्यादा का समय लग जाता है कि उसको सब्सिडी मिलने में, यानी कि किसान का पैसा है वापस वही फिर किसान को मिलता ये कह सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिए। इस पूरी वीडियो को लेकर के आप क्या सोचते हैं, Parali Prabandhan को लेकर के आपकी क्या राय है। बेशक इस बार सिरसा में पराली जलाने की घटनाएं हैं उनमें काफ़ी कमी आई है, बावजूद उसके सिरसा का AQI 300 से पार रहा है। और दो दिन पहले एक समाचार पत्र ने प्रमुखता से छापा कि सिरसा का AQI यानी प्रदूषित सिरसा रहा, पूरे देश भर में सिरसा दूसरे नंबर पे रहा और हरियाणा में सिरसा पहले नंबर पे रहा, यानी कि दिल्ली से ज़्यादा प्रदूषण है वो सिरसा में हुआ। लेकिन किसान ये मानते हैं कि पराली जलाने के साथ साथ जो इंडस्ट्रियां बड़ी है, जो वाहन बड़े हैं, कहीं ना कहीं उसका भी एक असर है उसमें देखने को मिल रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक जानकारी पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया।